नोएडा के सेक्टर 62 में फिलहाल हम मौजूद हैं। बारिश होने के बाद जल जमाव, जल भराव की स्थितियों को देखते हुए हम फिलहाल यहाँ पर आए हुए हैं। क्या कुछ तस्वीरें हैं वो दिखाना चाहेंगे। सेक्टर 62 की ये जो रोड है सामने ममूरा की ओर जाती है और कितना ज़्यादा यहाँ पर सड़कों पर पानी भर गया है, जिसके चलते लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ हो रही हैं। देख सकते हैं ऊपर जहाँ पर हम मौजूद हैं, इसके सहारे जो बीच में डिवाइडर होता है उस पर खड़े होकर उससे निकल कर लोग आ जा रहे हैं। लेकिन गाड़ियाँ की स्थिति देखिए, क्या कुछ स्थितियाँ हैं, काफ़ी ज़्यादा पानी भर गया है। सामने आपको जो एक नाई की दुकान नज़र आएगी, वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा पानी भर गया है। कहीं पर भी आपको जो नालियाँ हैं वो नज़र नहीं आएंगी। साफ तौर से ये बड़ा सवाल नोएडा अथॉरिटी के ऊपर उठ रहा है कि आखिर मानसून को देखते हुए क्या नालियों की सफाई नहीं हुई थी, जिसके चलते पूरे नोएडा में के अलग अलग इलाकों में इस तरह की स्थितियां जो है वो लगातार देखी जा रही हैं। बात की जाए अगर स्वच्छता के मामले में तो यूपी में सबसे स्वच्छ और सबसे साफ शहरों में नंबर 1 पर नोएडा का नाम आता है और इस सब के बावजूद क्या कुछ स्थिति है। मानसून की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन उसके बाद बारिश के बाद किस तरह से जल भराव, जल जमाव की स्थितियां वो हो गई हैं। तो इस तरह की जो तस्वीरें हैं वो सेक्टर 62 के इलाके की हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाड़ियां जो हैं वैसी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सड़कों पर पानी भर गया है, जिसके चलते इसी पानी में से ही गाड़ियाँ यहाँ से निकल रही हैं। तो लगातार जल जमाव, जल भराव की स्थितियाँ देखी जाती हैं। नोएडा जिसकी गिनती यूपी के नंबर 1 साफ स्वच्छ शहरों में होती है, उसकी ये स्थिति बारिश के बाद हो गई है। नोएडा अथॉरिटी पर सवाल खड़े होते हैं कि क्या मानसून की आहट के मद्देनज़र नाली नालों की सफाई नहीं हुई थी, जिसके चलते इस तरह की स्थितियां पैदा हो रही हैं। तो सेक्टर 62 की हम ये तस्वीरें दिखा रहे हैं और देख सकते हैं गाड़ियां किस तरह से यहां से निकल रही हैं। तो साफ तौर से बड़ा सवाल नोएडा अथॉरिटी के ऊपर उठ रहा है कि आखिर बारिश के मद्देनज़र मानसून की आहट से पहले क्या नोएडा अथॉरिटी की ओर से नालियों की सफाई नहीं हुई थी, जिसके चलते जल भराव, जल जमाव की स्थितियां पैदा हो रही हैं, जिससे लोगों को काफ़ी ज़्यादा समस्याएं हो रही हैं। कैमरा पर्सन हेमंत कुमार सूद के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP news, Noida.